नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है स्टडी विद happiness के हमारे इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। दोस्तों, अक्सर आपने देखा होगा कि कई लोग बताते हैं कि मेरा जो पड़ोस वाला था परीक्षा हॉल में, उसने अपनी OMR SHEET खाली छोड़ दी। तो दोस्तों, ये सोचिए कि क्या कोई एग्ज़ाम देने आया है और अपनी OMR SHEET को खाली छोड़ सकता है? नहीं छोड़ सकता, जब तक उसकी कोई सेटिंग ना हो। मतलब ये जो चीज़ है वो इस चीज़ को दर्शाती है कि उसका कहीं ना कहीं लूप होल है परीक्षा में। और कई लोगों ने मुझे अलग-अलग परीक्षाओं में बताया कि इस तरीके का मतलब लोग OMR SHEET को खाली छोड़ रहे हैं। तो दोस्तों, ऐसे में जो तकलीफ़ होती है, जो दर्द होता है, वो ऐसे स्टूडेंट को होता है जो कि जेन्युइन मेहनत कर रहा है और उसकी सीट कोई और ले जाए। ऐसे में हम लोग क्या कर सकते हैं दोस्तों? मेरे पास एक सुझाव है, अगर आप लोगों को सही लगे तो आप इस वीडियो को आगे फॉरवर्ड कीजिएगा और अगर आपके पास कोई सुझाव हो तो कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। दोस्तों, जहां पर भी OMR SHEET पर एग्ज़ाम होता है, वैसे तो ज़्यादातर एग्ज़ाम ऑनलाइन कर दिए गए हैं, मगर अभी भी कुछ एग्ज़ाम ऐसे हैं जो कि ऑफलाइन हो रहे हैं। उस स्थिति में क्या किया जा सकता है कि आपको पता होगा जब वो OMR भर देते हैं, बबल उसके अंदर भर देते हैं, तो उसमें एक प्रोविज़न दे दिया जाए कि नंबर ऑफ़ क्वेश्चन अटेम्प्टेड कितने किए हैं। भले ही आप परीक्षा की अवधि को पाँच मिनट के लिए और बढ़ा दें या फिर पाँच मिनट सिर्फ इसी के लिए हों कि जो है आपको उसके अंदर भरना है। मान लीजिए किसी ने सौ में से नब्बे किए, नब्बे भरेगा, किसी ने दस किए वो दस भरेगा, और जिसने ब्लैंक रखी है वो जीरो भरेगा। मगर भरना ज़रूरी है और उस पर टीचर के साइन हो। इससे दोस्तों मुझे ये लगता है कि पारदर्शिता आएगी और जो इस तरीके की र्यूमर्स उड़ती रहती हैं कि शीट खाली छोड़ दी और जो है उसका सिलेक्शन हो गया। देखिए, शीट खाली छोड़ने का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि पेपर देने के लिए जो पहुंचता है आदमी कितना खर्चा करके पहुंच जाता है। अगर पेपर नहीं भी आ रहा होगा तब भी कुछ ना कुछ तो करेगा ही। शीट खाली रहना बहुत गलत है और क्योंकि अभी इस तरीके का कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है उसके ऊपर, तो ये चीज़ कहीं ना कहीं शक जाहिर करती है। तो हम ऐसा क्या कर सकते हैं दोस्तों? दोस्तों हम ऐसा कर सकते हैं कि देखिए, अब अभी हमारा यहाँ पर जो है चैनल पर हज़ारों की संख्या में लोग हैं। जो भी एग्ज़ाम आने वाले समय में ऑफलाइन होने वाले हैं, हम अपना रिप्रेजेंटेशन दे सकते हैं। कोई भी एजेंसी हो जो ये ऑफलाइन परीक्षा करा रही है, हमें सिर्फ इतना रिप्रेजेंटेशन देना है कि OMR SHEET के अंदर एक कॉलम ऐसा दिया जाए जिसमें हम नंबर ऑफ़ क्वेश्चन अटेम्प्टेड ये भी लिखें। इससे ये होगा जो जेन्युइन कैंडिडेट हैं उन्हें किसी भी प्रकार का नुकसान नहीं होगा और ऐसे लोगों पर लगाम लगेगी जो ये सोचते हैं कि किसी प्रकार की सेटिंग हो सकती है या फिर OMR को खाली छोड़कर बाद में कोई कर देगा उनका। दोस्तों, ये सुझाव आपको कैसा लगा आप ज़रूर बताइएगा। अगर आपके पास कोई सुझाव है जिससे कि इन सब चीज़ों को रोका जा सकता है तो भी कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। दोस्तों, इस तरीके की वीडियो आप ज़रूर शेयर कर दिया करें, जिससे कि अगर ये वीडियो एक ऑर्गेनाइजेशन के पास तक पहुँचें और ये सुझाव किसी को अच्छा लगे तो वो इम्प्लीमेंट किया जा सके। अदरवाइज़ ये भी हो सकता है कि कई लोग जो है रिप्रेजेंटेशन बनाकर भी भेज दें, ठीक है, क्योंकि रिप्रेजेंटेशन देना ज़रूरी होता है किसी भी चीज़ के प्रति। अगर रिप्रेजेंटेशन नहीं जाएगा तो उस पर कोई भी कार्रवाई नहीं हो सकती, ठीक है दोस्तों। ये आपको कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में, और आपके पास कुछ ना कुछ सुझाव तो ज़रूर होगा इस वीडियो से रिलेटेड या इस टॉपिक से रिलेटेड, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। मिलते हैं दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, एक बात तो अभी रही गई, कल मैंने जीएस के लिए एक मॉक टेस्ट बनाया था, हो सकता है आपने देखा हो, हो सकता है ना देखा हो। अगर दोस्तों आपने नहीं देखा है ना, तो मेरे कहने पर एक बार ज़रूर देखिए उसे, और उसके अंदर जो क्वेश्चनों की क्वालिटी है एक बार उसे देखिए। अगर आपने सच में देख ली उन क्वेश्चनों की क्वालिटी, तो आने वाली आप हर क्लास को अटेंड करेंगे। ये मेरा एक छोटा सा अनुरोध है कि ज़रूर देखें। अगर आपको अच्छी ना लगे तो डिसलाइक मार के आना दोस्तों, ठीक है। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।